नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चक्रवाती तूफान के पहले क्यों रेड, येलो या ऑरेंज अलर्ट जारी किया जाता है और इसके क्या महत्व है। किसी भी चक्रवाती तूफान से पहले अक्सर रेड, येलो या ऑरेंज अलर्ट तूफान की भयावहता को देखते हुए जारी किया जाता है। वहीं आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर क्यों किसी भी चक्रवात तूफान से पहले रेड, येलो और ऑरेंज अलर्ट को जारी किया जाता है। वर्तमान समय की बात करें तो चक्रवाती तूफान यास लैंडफॉल उड़ीसा के बालासोर में हो गया है। खबरों की माने तो अगले कुछ घंटों में यह तूफान पश्चिम बंगाल, झारखंड, बिहार और उड़ीसा के कई जिलों में कहर बरपा सकती है। तूफान की रफ्तार को देखते हुए उड़ीसा और बंगाल में रेड अलर्ट जारी किया गया है, जबकि बिहार में येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है। जब भी चक्रवाती तूफान की वजह से जानमाल की क्षति की आशंका होती है तो मौसम विभाग के द्वारा अलर्ट जारी किया जाता है। अब आइए जानते हैं कि किन परिस्थितियों में अलर्ट जारी किया जाता है। रेड अलर्ट का मतलब होता है कि आंधी बारिश की संभावनाएं बनी हुई है। इस सिचुएशन में इलाके के लोगों को हटाने का काम किया जाता है, जिससे जानमाल की ज्यादा क्षति ना हो। रेड अलर्ट इन इलाकों में जारी किया जाता है जहां पर चक्रवाती तूफान का खतरा सबसे अधिक होता है। अब येलो अलर्ट, अक्सर बारिश की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग की तरफ से येलो अलर्ट जारी किया जाता है। रेड अलर्ट के बाद मौसम विभाग येलो अलर्ट जारी करता है। यह अलर्ट उन इलाकों में जारी किया जाता है जहां चक्रवाती तूफान का असर सीधा तो नहीं, लेकिन रेड अलर्ट एरिया से सटे होने की वजह से पड़ता है। येलो अलर्ट में इलाके में भारी बारिश और हवा की रफ्तार तेज रहती है, जहां हवा की रफ्तार 50 से 60 के बीच होने का अनुमान रहता है। वहीं ऑरेंज अलर्ट के बारे में मौसम विभाग की तरफ से माने तो रेड और येलो के बाद ऑरेंज अलर्ट जारी किया जाता है। यह अलर्ट चक्रवाती तूफान के बाद होने वाली संभावित बारिश को ध्यान में रखकर किया जाता है। ऑरेंज अलर्ट के इलाकों में मूसलाधार बारिश की संभावनाएं बनी रहती है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि आपदा प्रबंधन विभाग मौसम केंद्र के अलर्ट के अनुसार अपनी तैयारी करती है। जिन इलाकों के लिए रेड अलर्ट जारी होता है वहां सबसे पहले लोगों को सुरक्षित स्थान पर ले जाया जाता है। वहीं एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम की तैनाती भी रेस्क्यू के लिए की जाती है। मौसम विभाग की माने और खासकर बिहार की बात करें तो हवा चलने की अधिकतम गति 40 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक नहीं होगी। अगले दो दिनों तक बिहार में बादल बने रहेंगे और कई इलाकों में बारिश होती रहेगी। इस वजह से लो लैंड वाले इलाके में जल जमाव और बाढ़ जैसे हालात का खास खतरा बना हुआ है। मौसम विभाग के डायरेक्टर ने कहा कि लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि उड़ीसा और तटीय इलाके वाली स्थिति बिहार में नहीं दिखेगी। बिहार के पूर्वी भाग और दक्षिणी भाग के जिलों में अगले 48 घंटे तक तेज बारिश होगी। बिहार में धीमी बारिश लंबे समय तक होगी, लंबे लंबे स्पेल तक बारिश होगी और 12 से 14 घंटे तक धीमी बारिश होती रहेगी। अगले 24 घंटे में 60 एमएम बारिश होने की संभावना जताई गई है। बता दें कि फिलहाल बिहार के कई इलाकों में बारिश हो रही है और हवाएं भी तेज चल रही हैं, लेकिन इसकी रफ्तार कम है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।